नमस्कार दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं गुजरात का एक स्ट्रीट फूड जिसका नाम है पनीर घोटाला पनीर घोटाला एक बहुती लाजवाब डिश है यह सूरत और एहमदावाद में बहुत खाई जाती है स्ट्रीट फूड है वहां का तो आज मैं आपको बताऊं पनीर घोटाला बनाने के लिए जो बेसिक सामान हम को चाहिए वह एक बार देख लीजिए यह देखी मैंने 150 ग्राम पनीर लिया है इसको मैंने कद्दू गिस लिया है इस तरीके से और यह मैंने 50-60 ग्राम चीज लिया है ज़्यक्र अगर आपके पास ग्रेटेट नहीं है पीसिज में हैतो आप उसको भी कद्दू कश से गिस सकते हैं ठीक है और इस दो टमाटर मैं लिए इनको मैंने रफली चॉप कर लिया है एक प्याज लिया है उसको मैंने छोटा-छोटा चॉप कर लिया है पाइन चॉप किया है और यह मैंने आधी शिम्दा मिर्च लिया है इसको भी मैंने पाइन चॉप किया है ठीक है शिम्दा मिर्च आप किसी भी कलर की ले सकते हैं तो इसमें देखि करेंगे। 2 tea spoon हम धनिया पाड़र लेंगे और half tea spoon जीरा पाड़र लेंगे बन फोर्थ टीजपून हल्दी, एक पिंच हींग बन टीजपून कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है सिर्फ कलर के लिए हम इसको इस्तमाल कर रहे हैं और 1 फॉर्थ टी स्पून लाल मिर्च अगर आप चाहें तो तेज खाते हैं मिर्च तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं अब देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसमें पानी मिलाँगा और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो देखिए अगर आप मेरे वीडियो देखते हैं तो मैं आपको अमेशा इस सजेस्ट करता हूँ कि मसाले आप इसी तरीके से बनाया करें इससे काफी अच्छा फ्लेवर आता है और मसाले आपके जलते भी नहीं है ठीक है आप चाहें तो सूखे मसाले भी डिरेक्ट ली कडाई में यूज कर सकते हैं बट यह एक ऑथेंटिक तरीका है किसी भी सबजी को बनाने का तो यह देखिए पेस्ट बना लिया हमने सारे मसालों का अब हम अपनी को किंग शुरू करते हैं कि देखिए मैंने कडाई ली है इसको मैंने गैस पर चड़ा दिया है और इसमें मैंने एक टीश्पून तेल डाला है कोई साभी कोकिंग वाईल आप ले सकते हैं और सारे जो मैंने सुके मसाले लिये थे जीरा तेजपात का पत्ता लॉंग और इलाइची वो सब इसमें डाल दिये हैं अब इसको हम एक मिनट से भी कम टाइम तक थोड़ा साथे करेंगे बसे जीरा थोड़ा से चटकने लगेगा उसके बाद हम आगे की कुकिंग शुरू करेंगे और उससे पहले एक मैंने मिक्स अब लिया है यह इसमें मै अब इसे स्टेच पर यहां पर हम क्या करेंगे जो हमने मसाले बनाया था वह हम यहां पर प्रट लेते हैं यह जो हमने पेस्ट बनाया था इसको हम यहां पर प्रट लेंगे ग्यास को मैं मीडियम लखना है और हैं अंट थोड़ा से रह गया इसको भी पानी डालकर पलट लेंगे सब्सक्राइब disks अब आश्यचे से भून लेंगे आशे बला और यहां पर हैं तो इत्ये बहुंत पाते हैं को जलने लगते हैं बट क्योंकि यह पेस्ट है को इसको हम अच्छे से भून सकते हैं इससे सब्जी में अच्छा फ्लेवर जाएगा इसका देखिए मसाले हमारे अच्छे से भूनने लगे इसको बस मैंने एक मिनिट तक इस तरीके से भूनाये मीडियम फ्लेम पर अब यहां पर हम हमने जो अनियन लिया था वो डाल देंगे अनियन सारे हमने डाल दिये अब थोड़ी देर हम दो से तीन मिनट तक अनियन को इसमें स्टर करेंगे दो तीन मिनट तक हमें इसको इस्टर करना है तक कि अनियन इसमें अच्छे से पकनी जाते हैं और इसी स्टेज पर हम क्या करेंगे हमने जो श्रिम्दा मिर्च ली थी वो भी यहां पर डाल देंगे श्रिम्दा मिर्च को भी हम इसमें पका लेंगे अनियन के साफ में देखिए एक मिनट मुझे हो गया है और अब इस स्टेस्ट पर हम यहां पर इस जो हमने पेस्ट बनाया था तमाटर का जिंजर का और लैसुन का इसको डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ठीक है बहुत ही फटा पट बन जाती है सब्जी इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसको थोड़ी दिर तक पकाएंगे तीन-चार मिनट तक हम इसको पकाते हैं आप चाहें तो इसको ढख कर भी पका सकते हैं और इसी स्टेश पर हम यहां पर 1.5 टीस्पून न नमक को कि देखिए नमक को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया इसमें अब हम इसको अराम से तीन-चार मिनिट तक पकाएंगे तामाटर जब तक बिल्कुल अच्छे से पक नहीं जाते हैं आप चाहें तो ढाग भी सकते हैं इसको पकाते हुए तामाटर काफी पक चुके हैं अभी 2-3 मिनिट हम इसको और पकाएंगे इसके बाद फिर हमारे टमाटर अच्छे से इसमें गल जाएंगे और इसके साथ ही मैंने जो कसूरी मेथी ली इसको एक तवे पर इस तरीके से रोस्ट कर लिया है और इसको हम क्रस्ट कर लेंगे जैसे मैं आपको हमेशा बताता हूं नोहीं प्रिगर हो जाता है और काफी अच्छी लगती है यह सबजी में इसको इस तरीके से हम रोस्ट करके और क्रश करके सब्जीयों में यूसर्त कर थे इसमें आप देख सकते हैं इसका तेल जो है सेपरेट ओने लगा है उपर आने लगा है और टमाटर प्याज अच्छ तो समझ लीजे ये पक चुके हैं अब इसे स्टेज पर हम क्या करेंगे हम यहाँ पर फोड़ा सा दूद लेंगे अधा कप दूद लिया है और उसको इसमिडाव देंगे लिकलब विमेड़ा और फट फट चला देंगे आपए आप चाहें तो दूद की जग़र पर मलाई ने अधा कप आप चाहें तो क्रीम भी बीड़ें सकते हैं ठीक है लेकिन मैने दूद लिया है कि सब्जी आपकी ज्यादा है भी नहीं होगी और आपके डाइजेशन में ज्यादा आपको नुकसान भी देगी इसको हम पकाएंगे दो मिनिट तक अब यह देखे इसी स्टेज पर इसको दूद के साथ पका रहे हैं यह जो हमने कसूरी मेती रोस्ट करके रखी है क्रश करके इसको हम डाल देंगे इसमें इसको मैंने परक दिया है इसको हम इसमें चला देंगे मिक्स कर देंगे अच्छे से और यहीं पर यह जो गरम मसाला है यह हम डाल देंगे जो हमने हाफ टी स्पून गरम मसाला लिया था और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ओके देख सकते हैं इसमें से तेल अलग होने लगा है इसका मतलब ग्रेवी हमारी रेडियो गई है अब इस स्टेज पर हम इसमें जो पनीर हमने डेट करके रखे दे गो डाल देंगे ओके यह देखिए मैं हाप पनीर डाल दे रहा हूं और इसको हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए पनीर मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है और बस इसको हम एक डिड़ मिनिट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर कि देखिए मुझे एक डिड़ मिनिट हो गया इसको इस तरीके से पकाते हुए और अब मैं यहां पर जो हमने चीज लिया था उसको डाल लेंगे सबसे एंड में और चीज के साथ हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहें तो थोड़ा साब पानी यहां पर मिला सक कि देखिए चीज मिलाने के बाद मैंने इसको बस एक मिनिट तक पकाना है और उसके सब्जी हमारी है रेडी हो जाएगी यह देखिए यह हमारा गुजरात का स्ट्रीट फूड जो हमने अभी रेडी किया है खाने में ला जबाब इसको आप आओ के साथ खाईए नान के एक मिनिट हो गया है सब्जी हमारी डन और मैं गैस को बंद कर रहा हूं